जेहिन दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आये हैं आपके लिए आपर हिंदी साहित के बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा बस्ते देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को स चानता है तो आप कमेंट में आंसर जरू बताएं क्या होगा इसका सही आंसर तो अप ब्रेंस का बालमी की कहा जाता है किसको कहा जाता है तो आपके यहां पर सही आंसर क्या होगा स्वेंभू विकल्प नंबर आपके यहां पर सी राइट आंसर होगा बिलकुल सही नुम्बर 42 क्या पूंचा गया है तो देखिए अब ब्रंस के प्रिथम महा कभी कौन थे तो अब ब्रंस के प्रिथम महा कभी आपसे पूंचा है रामचंद्र स्वेंभू या दत्य तो कौश्चन नुम्बर 42 का राइट आंसर बताईए चार विकल्प आपके यहां पर दिये की किरती का नाम है पद्मपुराण, पाहुड दोहा, महापुराण या प्रिथम चरियो तो कौश्चन नुम्बर 43 का राइट आंसर बताईए क्या होगा इसका राइट आंसर चार विकल्प है महत्तुपूंड कौश्चन है और यह आपके जो कौश्चन है यह पूंचे गय क्या है तो कौश्चन क is क्यों गया और यहां पर पूंचा गया है कि इनमेंसे कि ग्रंत में लिका है कि अगनी परिक्षा की वासीता जेन धर्में दीक्षे तो जाती हैं तो बहे ग्रंत बताना है कौन सा बहे ग्रंत है बहे ग्रंत का नाम बताईए यहाँ पर महापुरान या भविस्चत कहा यहाँ परमाहत्मा प्रकास पयूम चरियो तो question number 45 का right answer है आपका यहाँ पर बिकल्प number D पयूम चरियो आपका यहाँ पर सही answer है बिकल्प number D question number आपका यहाँ पर क्या पूँचा है तो question number 46 पोचा गया है इहां पर इन्में से कौन सा ग्रंथ लोग एक चरितर काप बेमाना जाता है तो लोग एक चरितर काप बेमाना जाता है ग्रंथ बताना है तो यहां पर GIC प्रवक्त पर इच्छा 2017 में यह question पूशे गया है question number 40 और इसका जो सही answer है वह क्या है तो लोक्य के चरित का पर माना जाता है तो वह ग्रंत कौन सा है तो भविस्यत कहा यानि कि विकल्प नंबर यह आपका यहाँ पर सही answer है भविस्यत कहा right answer है विल्कुल चही और यहाँ पर question number 47 पूँचा है आप ब्रंस का भववूती किसी म धनपाल महत्पुन question है question number 47 और इसका जो सही answer है कि आप ब्रंस का भववूती कहा जाता है पूस्पदंत को किसको पूस्पदंत यानि कि विकल्प नंबर भी आपका यहाँ पर सही answer पूस्पदंत आपका right answer यहाँ पर है question number 48 क्या पूँचा गया है तो 48 वा question आपका यह रहा यहाँ पर देखिये निमनलिकित मेंसे कौन सी रचिना पूस्पदंत की नहीं है देखिये नहीं पूचाए आप से यहाँ पर तो नहीं में आपके लिए बताना है तो बताईए महापुराण कमार चरियो या जस अहर चरियो पयूम चरियो तो आपका है आपर सही answer हो का पू रस्पदंद्द की रचिना नहीं है वल्किया सवयंभू की रचिना पर यहाँ पर सवयंभू कहना चाहिया ठाथ तो और यह आपका यहाँ पर राइटा अन्सर विकलब नम्बर डै क्कॉस्चन नम्ब कहने अन पर उनन चास पूंछां गया है बाद? रचिना स्वयम्भू कभी की नहीं है तो यहाँ पर उनन्चास का अंसर बता नहीं पूंचा है स्वयम्भू जी की बताइए पड़ियम चरियू स्वयम्भू चंदे और रिठ अड़ियम चरियू महापुराण यह आपके चार विकल्प है रचिना स्वयम्भू की बताइए पर ऌयूंचास का पूंचा है कौशन नंबर आपका पचास क्या पूंचा है ख़ली बोली में सबसे पहले कापड़ सरजन करने वाले कभी कौन हैं ख़ली बोली में सबसे पहले काप्डे सर्जन करने वाले कभी हैं अमीर खुसरो तुलसीदास सूरदास इनमें से कोई नहीं कोईशन नमबर पचास का आंसर आपके लिए बताना है चार विकल्प आपके यहां पर दे गए हैं और इसका जो सही आंसर है कोईशन नमबर पचास का वह क्या होगा राइट आंसर बताईए महत्तपूर्ण कोईशन है विकल्प नमबर एक अमीर खुसरो अमीर खुसरो आपक सर्पर्थम रचना करने वाले कभी कर नाम बताना है तो question number इंक्याउन का आपका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा इंक्याउन का right answer यहाँ पर बताना है जाईसी विद्यापती अमीर खुसरो या भारतियंदू क्या पूँचा है मुक्री लिखने का सर्पर्थम प्रियास किस कभी ने किया था तो मुक्री लिखने का जो सर्पर्थम प्रियास किया था मुक्रियां लिखी थी सबसे पहले स्वयम्भू ने अमीर खुसरो जगने क्या कमभंदास है तो यहां पर आपका right answer होगा, bound का क्या होगा right answer, महत्तपुन question है, कई बार एक जामें पूँचा जा चुका question है, और आपका Amir Khusro right answer है, मुक्रियां लिखने का जो प्रियास किया था, सरपरतम भै, Amir Khusro जी ने क्या था, तो विकल्प number C, आपका है, यहां पर सही answer है, question number 53, क् अपका A, यहां पर दिया गया है, Amir Khusro की पहलियां तथा मुक्रियां का जो उद्देश से भै, क्या है, इसका क्या उद्देश से है, Amir Khusro की जो पहलियां है, यहां मुक्रियां है, इनका उद्देश से बताना है, तो आपका हैं पर सही answer क्या होगा, question number 53 है, 4 विकल्प भ यह जो है इनका प्रमकोद्य से इनकी मोकरियां और जो पहलियां हैं इनका यह अमीर को सुरो की हैं question number आपका चवंगन क्या पूचा क्या है तो निम्नमया से कौन सिलांकित किरती है question number आपके आपके लिए बताना है पाहुड दोहा है राउल बेल है प्राक्रित प्यंगलम है बन रतना कर question number चवंगन का सही आंसर चार विकल्प दे गए हैं सभी लोग वीडियो को लाइक अबस्ते करते जाएं जन्रों आभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या है और यहाँ पर राउल बेल राइट आंसर है यह जो सिलांकित करती है कौन सी है राउल बेल यानि की विकल्प नंबर भी आपका राइट आंसर है सिलांकित करती है बिलकुल और question number आपके यहाँ पर 55 क्या पूंचा गया है राउल बेल किस तरह की रचिना है यह आपके लिए बताना है तो गद्द पद्द मिस्रित चंपू काब बे नाटक सुद्द काब या प्रमक्यानक प्रवंद काब बे क्या होगा इसका सही आंसर पच्पन का महत्तपुण क्यों है पच्पन बा और इसका जो सही आंसर है गद्य पद्य मिसरेच चंपू का वे आपका राइट आंसर यहाँ पर है Question No. 56 पूशा गया है कि नेमिलिकत मेंसे कौन ब्याकरन गरंत की रूप में प्रितेश्टित हैं तो राउल बेल बन रतनाकर उक्ति वेक्ति प्रकरण या कुबलायमाला question number 56 का सही answer बताईए महत्पुण question है question number 56 और इसका जो सही answer है चबपन का भे होगा आपका right answer विकलप नंबर आपका B यानि की उक्ति व्यक्ति पिरकरण आपका यहाँ पर सही answer है उक्ति व्यक्ती प्रक्रण जो है व्याक्लन ग्रंस के रूप में प्रिते थे तो विकल्प नंबर भी राइट आइसर यहां पर होगा Qution No. SunTown क्या दिया गया है तो यहां पर देख लेते हैं Qution No. SunTown आपका एह रहा चार विकल्प दिये गए हैं और संताउन का आपका सही आंसर है PGT परीक्षा 2015 में एक कॉस्चन पूँचा गया D राइट आंसर है आपका यहां पर यानकी ब्याकरण ग्रंथ है यह आपके लिए याद रखना है उक्ति ब्यक्ति प्रिक्राण जो है ब्याकरण ग्रंथ है कॉस्चन नमबर आपका अंठाउन पूँचा है निमनमे से कौन सी रचना ब्याकरण ग्रंथ है तो बताइए अब भी पड़ा वही कॉस्चन आपका यहां पर डबल हो रहा है तो यहां पर सी राइट आंसर होगा यानकी उक्ति ब्यक्ति प्रिक्राण इनमे से कौन सी भासा आदिकाल की है देखिए आपसे यहां पर आदिकाल की भासा पूँचा है यह आपका कॉस्चन PGT परिक्षा 2011 में एक कॉस्चन पूँचा गया है तो ब्रिजवासा डिंगल पिंगल खड़ी बोली या अब दी तो कॉस्चन नमबर 69 का जो सही आंसर है बहे आपका 69 का विकल् किल्कुल सही विकल्ब नमबर एक आपका यहां पर राइट आंसर है ब्रिजवासा कॉस्चन नमबर आपका यहां पर जो 60 पूँचा गया है क्या पूँचा गया है तो यहां पर देख लेते हैं कॉस्चन नमबर 60 आपका यहां पर दिया गया है कॉस्चन नमबर 60 ए रहा र डिंगल पिंगल आपका यहाँ पर सही आंसर है डिंगल पिंगल रासु ग्रंत किस भासा में लिखे गए थे तो यह जो है डिंगल पिंगल भासा में लिखे गए थे विकल नमबर डी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा question number आपका एकसेट पूँचा है एकसेट का क्या पूँचा है चारन साहित किस साहित का दूसरा नाम है दूसरा नाम है यह आपके लिए याद रखना है चारन साहित यह जो है किस साहित का दूसरा नाम है सिद्ध साहित का, जेन साहित का, नत साहित का रासु साहित का, question number 61 का सही answer बताईए, महत्वपूर्ण question है और 61 का सही answer आपका यहाँ पर होगा, यह है जो रासु साहित है, इसका दूसरा नाम था, क्या चारन साहित याद रखना है, चारन साहित जो है, रासु साहित इसका दूसरा नाम है, question number आपका 62 यहां पर क्या पूँचा है तो question number 62 आपका एरहा यहां पर देख लेते हैं question number 62 देखे नहीं पूँचा है आपसे यहां पर तो नहीं में आपके लिए बताना है तो बताईए question number 62 का right answer तो यहां पर महत्तपूर्ण question है अपने जो पिछली परिक्चा में पूँचे गए है और यहां पर आपका जो सही answer है कि 84 सिद्धों में नहीं है तो बहें नहीं है कौन सारंगधर कौन नहीं है सारंगधर यानि कि विकल्प number C आपका यहां पर right answer है सारंगधर आपका यहां पर सही answer बिल्कुल उखिए question number 63 देख लेते हैं क्या kys, question number 63 तो यह रहा आपका question number 63 देखे आदी काल में किस पिरकार का सहई लिखा दिखा रहा था तो आदी काल में जो सही पिरकार का सहीत लिखा जा रहा था तो आपके लिखाना है 63 question है महत्वपुन question है और इसका जो सही answer होगा भै क्या होगा आदिकाल में किस पिरकार का साहित लिखा जा रहा था तो आपका सही answer है क्या है right answer जन जीवन से हट कर राजाओं की बीरता का अतिरंजित बंडन क्या जा रहा था आदिकाल का जो सहित था इसमें आदिकाल सहित में यह लिखा जा रहा था जन जीवन से हट कर राजाओं की बीरता का इसमें बंडन क्या जा रहा था question number 64 क्या पूंचा गया है तो यहां पर देख लेते हैं question number 64 देखे ए है आपका की बीरत गाथा कालीन रासो काव में नीम्लिकित में से किस बिसाय का बंड़न नहीं है देखे नहीं पूंचाया आपकर किस बिसाय का बंडन नहीं है तो अस्राइदाता का अतिरणजना पून बंडन इतिहास और कलपना का समिस्रण कृष्ण लीला का पृतिépoqueता दन या आपका यहां पर राइट आंसर है विखल्प नंबर C राइट आंसर है, question नंबर आपका 65 यहां पर पूँचा गया है कि हिंदी साहित के 700 से 1400 इसवी के काल खंड को गिरेसन ने क्या नाम दिया है यह question most important question पूँचा गया है आप से यहां पर तो पताएए क्या है इसका सई आंस आपका यहां पर राइट आंसर है विखल्प नंबर C चारनकाल आपका यहां पर सही आंसर है बिल्कुल सही चारनकाल जनों ने बताया है सही आंसर है question number 66 क्या पूँचा गया है तो question number 66 है विशल दिव रासो ने किस सेली का प्रियोग किया है संगारिक गे आख्यान या प्रबंदे तो विशल दिव रासो में किस सेली का इसमें प्रियोग किया गया है विशल दिव रासो में question number 66 है और 66 का सही आंसर आपका यहां पर जो होगा तो राइट आंसर है विकल्प नंबर सी आनिकी गे वीसल देवरासों में के सेली का प्रियुक किया गया है तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर आपका यहां पर है Question number है आपका यहां पर जो सर्सर्ट बा cigar question पूचे गया है क्या पूचे गया तो यहां पर देख लेते हैं वीसल देवरासों की रजेता कॉन है यह आपका भौती सर्ट question है चंदवरताई है नर्पती नाले है जगने खेया है यह सींभू है वी सल्दिव रासो की रचिएता पूछा है आप से तो सठिएक का आपका जो सभी आंसर है बताऎे क्या है इसका right answer महतुपूर्ण question और इसका सभी आंसर है आपका नर्पती नाल्ले विकल नंबर C आपका right answer है नरपती नाले जन्हों ने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा वीसल दिव रासो के रचेता कौन है तो नरपती नाले आपका यहाँ पर यह कॉस्चन भी डबल हो गया नरपती नरपती नाले जन्हों गया आपका यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा तो नरपती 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 है आपके लिए बत्ताना है यहाँ पर तो question number 70 है निमलिकित में से किस रासु का आपके का मूल बन विशाय वीर रस ना होकर सिंगार रस है तो आपका यहाँ पर खुमाल रासु या वीसल दिवरासु प्रत्वीराज रासु या परमाल रासु तो 70 का आपका जो सही answer है 70 का right answer यहाँ पर है तो इस परकार अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्तुपूर्ण question complete हुए हिंदी सायथ कि क्या असा लगा यह वीडियो आप कमेंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं और पर क्लिक कर